हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने Dainik Study Point YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए 16 जुलाई 2021 को ना आज हरियाणा में एक एग्जाम हुआ है, तो उसमें हरियाणा जीके के कैसे क्वेश्चन आए हैं उन क्वेश्चनों को देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा पुलिस, ग्राम सचिव, female supervisor, staff nurse, CET या फिर किसी और अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इस वीडियो में ना ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए सबसे पहले हम हिंदी के क्वेश्चन देखते हैं कि इस पेपर में हिंदी के क्वेश्चन कैसे आए हैं। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, जो शब्द डैश सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो देखिए इसमें पूछा गया है कि जो शब्द किसकी विशेषता बताएं, तो देखिए जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो इसमें संज्ञा आएगा, इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जो शब्दांश मूल शब्दों के आगे जुड़कर उनके अर्थ को बदल देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो देखिए जो शब्दांश मूल शब्दों के आगे जुड़ते हैं उन्हें उपसर्ग कहते हैं और जो पीछे जुड़ते हैं ना उन्हें प्रत्यय कहते हैं। तो देखिए इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये एक निशान दिखाया गया है, ये चिन्ह है, इसको क्या कहते हैं? तो देखिए ये जो कोमा कोमा है, डॉट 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 फिर कोमा है, इस चिन्ह को कहते हैं उदाहरण चिन्ह। इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। ठीक है, और देखिए जो लाघव चिन्ह होते हैं ना, इसको जैसे ये जीरो होती है ना, इसको लाघव चिन्ह बोलते हैं। जैसे हम डॉक्टर लिखते हैं तो डॉक्टर के पीछे ये जीरो लगा देते हैं ना, इसको लाघव चिन्ह बोलते हैं। और कोष्टक को आप सभी को पता है, इसको कोष्टक बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वर संधि के कितने भेद हैं? तो देखिए स्वर संधि के ना पांच भेद होते हैं और इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। ठीक है, और देखिए वे कौन कौन से रहते हैं, तो एक है दीर्घ संधि, फिर है वृद्धि संधि, इसके बाद रहता है यण संधि, अयादि संधि। तो देखिए ये जो है ये संधि के भाग होते हैं, पांच भाग। तो देखिए इसमें ना जो क्वेश्चन है इन चार क्वेश्चनों में से ना एक को छोड़कर और ना सभी के जो आंसर हैं ये बी ही आए हुए हैं। तो चलिए देखते हैं अब पूरा पेपर देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये डेंटल वालों का एग्जाम हुआ है, तो इसमें ना हम सबसे लास्ट से देखेंगे। तो देखिए यहाँ से शुरू करते हैं और इसमें ना हरियाणा जीके के जो क्वेश्चन रहेंगे उन्हीं को देखेंगे। तो देखिए इसमें हरियाणा जीके का जो पहला क्वेश्चन आता है ये है, पूर्वी क्षेत्र का कृषि जलवायु क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो देखिए पूर्वी क्षेत्र का जो कृषि जलवायु अनुसंधान क्षेत्र है ये है करनाल में, इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए अगर पश्चिमी का ना पूछा जाए तो हिसार में आएगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। पूर्वी का करनाल में है और पश्चिमी का हिसार में है। अगला क्वेश्चन है, राजा अजीत सिंह के विद्रोह के कारण हरियाणा के निम्नलिखित में से किस रियासत का विलय हुआ? तो देखिए, राजा अजीत सिंह के विद्रोह के कारण हरियाणा के जिस रियासत का विलय हुआ वह हुआ लाडवा का। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए, लाडवा देखा जाए कहाँ पर है तो ये है कुरुक्षेत्र में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, यह नृत्य हरियाणा में लड़के के जन्म के छठे दिन किया जाता है, इस नृत्य का क्या नाम है? तो देखिए, जो लड़के के जन्म के अवसर पर छठे दिन किया जाता है वह नृत्य कहलाता है छठी नृत्य। इसमें ऑप्शन सी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा बड़ा राज्य है? तो देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए कि हरियाणा का कौन सा स्थान है तो वह स्थान रहेगा बीसवां। इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, देखिए पहले इक्कीसवां था लेकिन अब बीसवां रहेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो देखिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 मिला है, ये मिला है रोहित शर्मा को। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, कुणाल टीला और बनावली टीला हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले में पाए जाते हैं? तो देखिए, जो कुणाल टीला है ना और बनावली टीला ये पाए जाते हैं फतेहाबाद में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण द्वारा स्थापित शहरी संपदा के प्रशासन की देखरेख मुख्यतः किसके द्वारा की जाती है? तो देखिए, ये की जाती है मुख्य प्रशासक के द्वारा। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए, जो शहरी विकास प्राधिकरण है इसका मुख्यालय देखा जाए कहाँ पर है तो ये है पंचकुला में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, शब्द कंप्यूटर कंप्यूट से उत्पन्न हुआ है जिसका अर्थ होता है, तो देखिए इसका अर्थ होता है कैलकुलेट। इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के पंचकुला जिले के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो देखिए, इसमें देखना है कि कौन सा ऐसा है वो पॉइंट जो कि सत्य नहीं है। तो देखिए, ऑप्शन ए है, हरियाणा के सत्रहवें जिले के रूप में इसका गठन किया गया था। पिंजौर पंचकुला का हिस्सा है। यह जिला किसी भी बारहमासी नदी से रहित है। यह जिला उस क्षेत्र में स्थित है जहां कोई भूकंप नहीं आया। तो देखिए, इसमें ऑप्शन ए सही रहेगा क्योंकि ये सत्रहवां जिला नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा जिला अपनी सीमा दूसरे राज्य के साथ साझा नहीं करता? तो देखिए वह जिला है जो किसी दूसरे के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता, वह है चरखी दादरी। इसमें ऑप्शन ए सही है, ठीक है। और देखिए एक जिला और भी है जो किसी दूसरे के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता, तो वह रोहतक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस नदी का उद्गम स्थान चंपासर ग्लेशियर है? तो देखिए चंपासर ग्लेशियर से जिस नदी का उद्गम स्थान है वह रहेगा सरस्वती का। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, तो देखिए फ्रेंड्स ये जो पीडीएफ है ना, इसका ये पीडीएफ आपको जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उस पर मिलेगा। Dainik Study Point के नाम से ना एक टेलीग्राम चैनल भी है, तो आप उस टेलीग्राम चैनल पर जाकर ना इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए अगला क्वेश्चन है, नूह जिला हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले को मिलाकर बनाया गया था? तो देखिए नूह जिला है ना, ये बनाया गया है गुरुग्राम को से मिलाकर। इसमें ऑप्शन ए सही है, ठीक है। देखिए इसमें केवल ऑप्शन ए सही रहेगा क्योंकि नूह गुरुग्राम से ही निकाल कर बनाया गया है। और देखिए गुरुग्राम के ना पांच ब्लॉक होते थे पहले, उन पांच ब्लॉकों को मिलाकर नूह जिला बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो देखिए आरबीआई के जो वर्तमान में गवर्नर हैं ये है शक्तिकांत दास। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में बैतरे खादर या नैली का क्या अर्थ है? तो देखिए हरियाणा में जो खादर या नैली है इसका अर्थ होता है संकीर्ण निचले इलाकों में बाढ़ का मैदान। इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, किस बड़ी घटना के बाद अंग्रेजों ने हरियाणा को उत्तर पश्चिमी प्रांत से हटाकर पंजाब में उसका विलय कर दिया था? तो देखिए हरियाणा को पंजाब में विलय कर लिया गया था, ये कर लिया गया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में कहाँ पर स्थापित की गई है? तो देखिए भारत इजराइल बागवानी जो परियोजना है ये हरियाणा में स्थापित की गई है घरौंडा में। इसमें ऑप्शन ए सही रहेगा। और देखिए घरौंडा देखा जाए कहाँ पर है तो ये है करनाल में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हरियाणा में घग्गर नदी द्वारा निर्मित बाढ़ के मैदान को नैली कहते हैं। हरियाणा में मारकंडा द्वारा निर्मित बाढ़ के मैदान को घर कहते हैं। तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा विकल्प सही है। तो देखिए घग्गर का जो मैदान होता है उसको नैली कहते हैं और मारकंडा का जो मैदान है उसको घर कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन सी सही रहेगा, कथन ए और कथन बी दोनों सही हैं, ठीक है। और देखिए इसको ना आप कैसे याद कर सकते हैं, तो देखिए घर है, घर में नाली होती है ना, तो इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं, घर में नाली और मारना किससे, तो देखिए बेट से मारा जाता है, तो मारकंडा का जो मैदान है उसको बेट कहते हैं। नहीं देखिए, मारकंड, हरियाणा में मारकंडा द्वारा निर्मित बाढ़ के मैदान को घर कहते हैं। तो देखिए इसमें घर नहीं कहते, मारकंडा का जो बाढ़ का मैदान है ना उसको बेट कहते हैं, घर नहीं कहते। तो इसमें ना ऑप्शन ए सही रहेगा और बी गलत रहेगा। इसमें ऑप्शन ए सही आएगा, सी सही नहीं आएगा। ठीक है, देखिए ये मुझे ही ध्यान नहीं रहा। देखिए एक बार हरियाणा में ना जो घग्गर का मैदान है उसको नैली कहते हैं, क्योंकि घर में नाली होती है तो इस तरीके से हम इसे याद रख सकते हैं कि घर में नाली तो नैली। और जो मारकंडा का मैदान है ना उसको बेट बोलते हैं। तो मारना किससे, बैट के द्वारा मारा जाता है, तो इसको घर नहीं कहते। इसमें ऑप्शन ए सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में इस झील का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में ली कार्बूजियर की देखरेख में किया गया था। इसे वर्ष 1988 में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि घोषित किया गया था। तो इस झील को क्या कहते हैं? तो देखिए वह झील है चंडीगढ़ में, और इस ये झील है ये है सुखना झील, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सुखना झील है जो कि इसका निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था ली कार्बूजियर की देखरेख में। अगला क्वेश्चन है, टिपरा पहाड़ियाँ हरियाणा में किस नदी के उत्तर में स्थित है? तो देखिए जो टिपरा पहाड़ियाँ है ना ये हरियाणा के किस नदी के उत्तर में स्थित है? तो ये है घग्गर नदी के उत्तर में स्थित। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के निम्नलिखित में से किस रियासत ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहों के दौरान अंग्रेजों का समर्थन किया था? तो देखिए अंग्रेजों का समर्थन किया था, ये किया था दुजाना रियासत ने। इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। और देखिए अगर किसी को ये लगता है कि इनमें से कोई क्वेश्चन गलत है तो आप सही क्वेश्चन भी बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की रानिया रियासत को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्यों मिला लिया? तो देखिए हरियाणा की जो रानिया रियासत है इसको ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मिलाया, ये मिलाया नवाब जाबिद खां के विद्रोह के कारण। इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितने आर्द्र भूमियों को मान्यता दी गई है? तो देखिए ये जो आर्द्र भूमियाँ है ना ये सिक्स आर्द्र भूमियाँ हैं, इनको मान्यता दी गई है, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं है। तो इसका आंसर ना अगर किसी को पता है तो कोई भी कमेंट करके बता सकता है। अगला क्वेश्चन है, खोखरा कोट स्थल हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले से संबंधित है? तो देखिए खोखरा कोट देखा जाए कौन से जिले से संबंधित है तो ये रहेगा रोहतक से। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का रोज का मेव औद्योगिक एस्टेट कहाँ स्थित है? तो देखिए रोज का मेव देखा जाए ना कहाँ पर है तो ये है गुरुग्राम में। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए गुरुग्राम में भी ना सोहना है वहां पर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, लंदन में इंडिया हाउस नामक संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो देखिए इस संघ की जो स्थापना है ना, ये श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई है। इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, यह झील हरियाणा के थानेसर में स्थित है। किताब उल हिंद में इसका उल्लेख भी है। यह झील कौन सी है? तो देखिए यह जो झील है यह है, ये झील है, ये है ब्रह्म सरोवर झील। इसमें ऑप्शन सी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में मावठ वर्षा क्या कहलाती है? तो देखिए हरियाणा में जो मावठ वर्षा है ना, ये कहलाती है पश्चिमी विक्षोभ के कारण होने वाली बारिश। इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। इस वीडियो में ना हमने आज जो एग्जाम हुआ है इसमें जो haryanagk के क्वेश्चन है इन्हीं क्वेश्चनों को करवाया है। तो देखिए फ्रेंड्स अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो Dainik Study Point के नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसको सर्च कर लेना, वहाँ पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो देखिए ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे Like करना, Share करना, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.